हेलो दोस्तों, Bajaj holdings के बारे में बात करेंगे। dividend डिक्लेयर किया है Bajaj holdings ने, उसके बारे में हम डिटेल्स में बात करने वाले हैं इस वीडियो में। सबसे पहले dividend अमाउंट है एक सौ दस रुपए का Bajaj holdings ने डिक्लेयर किया है। शेयर प्राइस आप देखेंगे जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं 6600 के पास शेयर प्राइस आपको देखने को मिलेगा। तो एक सौ दस रुपए का dividend है और रिकॉर्ड डेट है इस dividend की सितंबर 23, 23 सितंबर रिकॉर्ड डेट है और जो पेमेंट है वो भी अक्टूबर 10 तक हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ये बजाज फाइनेंस या बजाज फिनसर्व वो अलग कंपनियां हैं, ये अलग कंपनी है, ये होल्डिंग कंपनी है, इसको आपको ध्यान में रखना है। उसके बारे में मैं थोड़ी देर में आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले dividend का बता दूं। देखिए, अगर हम पिछले साल अगर देखें तो dividend जैसे पिछले साल इसी समय में सितंबर के समय में 90 रुपीस का डिक्लेयर किया था, जो इस बार एक सौ दस रुपए का dividend डिक्लेयर किया है। तो dividend बढ़ा है पिछले साल के कंपैरिजन में। और फिर बाद में उन्होंने पच्चीस रुपए का, यहां पर आप देख सकते हैं कि जो फाइनल dividend है वो भी डिक्लेयर किया था, वो एक्स dividend डेट उसकी जून के महीने में थी। तो टोटल एक सौ पंद्रह रुपए का पिछले फाइनेंशियल ईयर में dividend था। तो अभी तो एक सौ दस का dividend आ चुका है, फिर उसके बाद फाइनल dividend हमको बाद में पता चलेगा अगर आ रहा है या नहीं आ रहा है। उससे पहले अगर आप देखेंगे तो फोर्टी रुपीस का dividend था दो हज़ार इक्कीस में, आप देख सकते हैं। उससे पहले आप देख सकते हैं जो मार्च दो हज़ार बीस में तब उन्होंने इंटरिम dividend डिक्लेयर किया था तो फोर्टी रुपीस का था, फिर थर्टी टू रुपीज फिफ्टी, फिर फोर्टी रुपीज, फिर थर्टी टू रुपीज फिफ्टी। तो हम लोग पिछले जो साल है, पिछले फाइनेंशियल ईयर से देख, देख पा रहे हैं कि जो बड़ा dividend है Bajaj holdings की तरफ से दिया जा रहा है, नहीं तो पहले थर्टी टू फोर्टी के आसपास ही दिया जा रहा था। इनफैक्ट दो हज़ार इक्कीस तक ही सिर्फ एक बार dividend आ रहा था, लेकिन जो dividend बत्तीस चालीस रुपए के आसपास आ रहा था। तो पिछली बार एक सौ पंद्रह का dividend और इस बार भी एक सौ दस, अगर कंपनी के हिसाब से देखें तो बड़ा dividend. अब देखिए, बहुत सारी कंपनी है बजाज ग्रुप में, तो अगर आपको सबको ओन करना है तो Bajaj holdings उसके लिए है। तो देखिए, Bajaj holdings thirty three percent Bajaj auto को ओन करती है, फिर थर्टी नाइन परसेंट बजाज फिनसर्व को भी ओन करती है। अब बजाज फिनसर्व को अगर वो ओन करती है तो इनडायरेक्टली आप Bajaj finance, Bajaj Allianz, general insurance, life insurance, उनको भी आप ओन कर रहे हैं इनडायरेक्टली। और जो तीसरी कंपनी है महाराष्ट्र स्कूट, स्कूटर्स, तो उसको भी ओन किया जा रहा है। तो अगर सिर्फ अगर आपको फाइनेंस का बिजनेस को देखना है तो फिर बजाज फाइनेंस है, बजाज फिनसर्व है। लेकिन पूरे बजाज ग्रुप में दूसरी भी कंपनियां हैं, जैसे बजाज ऑटो अपने में एक बहुत बड़ा नाम है ऑटो सेक्टर में, उसको भी अगर आप ओन करना चाहते हैं डायरेक्टली तो कर ही सकते हैं डायरेक्टली शेयर लेके, लेकिन इनडायरेक्टली अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो फिर Bajaj holdings है, क्योंकि वो बजाज ऑटो को भी ओन कर रही है, बजाज फिनसर्व है तो पूरा फाइनेंस के भी बिजनेस को ओन कर रहे हैं, और महाराष्ट्र स्कूटर्स है वो फिर अलग बिजनेस है, ऑटो स्पेयर का जो बिजनेस है वो वाला बिजनेस है। तो इसीलिए ये होल्डिंग स्ट्रक्चर समझना बहुत जरूरी है। और इसके कारण से यहां क्या हो रहा है, मैक्सिमम इनका जो प्रॉफिट्स हैं, जो उनकी जो सब्सिडरी कंपनी आप मान सकते हैं, तो उनके द्वारा ही मैक्सिमम प्रॉफिट आता है। अब देखिए खुद का उनका अगर आप प्रॉफिट्स देखें, जैसे आप इनकम देखें, अभी जो क्वार्टर खत्म हुआ है 104 करोड़ की इनकम है, जो कि बहुत छोटी है, लेकिन आप प्रॉफिट देखिए 970 करोड़ है। अब ये प्रॉफिट कहां से आया, देखिए 104 करोड़ की तो इनकम है, तो 900 करोड़ का प्रॉफिट कैसे हो गया? उसमें भी देखिए 45-46 करोड़ का उनको आपको एक्सपेंसेस देखने को मिलेगा। लेकिन आप यहां पर 3 नंबर में देखिए share of profits of associates, चूंकि वो जो एसोसिएट्स कंपनी है, ठीक है, एसोसिएट सही वर्ड है, एसोसिएट्स कंपनी से 925 करोड़ का उनको प्रॉफिट मिला है। तो एसोसिएट कंपनी ये सब है, बजाज ऑटो, बजाज फिनसर्व। तो जो, जो बड़े जो म्यूचुअल फंड्स है, रिस्पेक्टेड म्यूचुअल फंड जैसे प-, पराग पारेख फ्लेक्सी कैप है, तो उन्होंने होल्डिंग कंपनी को ही ओन करके रखा हुआ है। तो हर इन्वेस्टर की अपनी अपनी स्ट्रेटेजी होती है। कुछ इन्वेस्टर कंपनियों को डायरेक्ट ओन करना चाहते हैं, कुछ को होल्डिंग को भी ओन करना चाहते हैं, तो इसीलिए ये होल्डिंग कंपनी का भी हमको कॉन्सेप्ट समझना हमारे लिए जरूरी हो जाता है। तो ओवरऑल इनका प्रॉफिट जो है मैक्सिमम जो दूसरी सब्सिडियरी कंपनी है वहीं से ही, एसोसिएट कंपनी से ही आ रहा है, चाहे वो बजाज ऑटो हो, फिनसर्व हो। तो फिलहाल अभी न्यूज में है dividend के लिए 110 रुपीस का dividend आया है और जो इंपॉर्टेंट डेट है सितंबर 23, जो कि रिकॉर्ड डेट है, और पेमेंट भी अक्टूबर के महीने में हो जाएगा। मुझे उम्मीद है छोटा सा वीडियो था, आपको वैल्यू मिली होगी। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करके रखिए, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आते रहेंगे। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you दोस्तों।